हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। चलिए इस वीडियो में सीखते हैं कि वर्ग कैसे निकाला जाता है। वर्ग निकालने का नियम जो हर कंपटीशन के एग्ज़ाम में एक या दो प्रश्न पूछा जाता है। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे आप लोग जानते हैं कि एक से तीस तक का वर्ग आप सभी को याद ही होगा। एक से तीस तक का वर्ग हर किसी को याद रहता है। चलिए इससे आगे का वर्ग कैसे निकाला जाता है। एक से तीस तक का वर्ग, एक से तीस तक का वर्ग हर किसी को याद रहता है, वो तो जानते हैं आप लोग। तो इससे आगे का डिजिट का वर्ग कैसे निकाला जाता है वो सीखेंगे। तो जैसे हो गया thirty one, thirty two, thirty three, जैसे थर्टी वन हुआ, thirty two, thirty three, thirty four, ऐसे यही सब का वर्ग, तो ये सब का वर्ग याद नहीं रहता है। तो ये सबको कैसे ट्रिक से निकालेंगे, तो वही इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे आज। तो शुरू करते हैं। जैसे पचास से कम संख्या, पचास से कम या ऊपर वाली संख्या का वर्ग निकालने का नियम। एकदम दोस्तों आसान भाषा में सीखेंगे जो दिमाग में फिट हो जाए। ऐसा नहीं क्या सीखे और दो दिन के बाद भूल गए, वो नियम नहीं होगा। जैसे फिफ्टी फोर का स्क्वायर, सुनिएगा दोस्तों ध्यान से। जैसे फिफ्टी फोर का स्क्वायर हम लोग को निकालना है तो देखेंगे कि इसमें फिफ्टी से कितना अधिक है, तो फिफ्टी से कितना अधिक है, तो फोर, फोर का स्क्वायर कर दिए, सिक्सटीन आ गया। उसके बाद ट्वेंटी फिफ्टी फोर में ट्वेंटी फाइव में जोड़ देंगे, कितना अधिक है फिफ्टी से, तो फोर अधिक है, तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को बेस मान लेना है। इसमें पचास से कम या पचास से अधिक का वर्ग जितने का भी निकालेंगे उसमें हमारा पच्चीस बेस के रूप में होगा। तो यहाँ देखेंगे अब जैसे ये तो बता ही दिए कि फिफ्टी से फिफ्टी फोर, फोर अधिक है तो फोर का स्क्वायर कर देंगे। उसके बाद फोर अधिक है तो ट्वेंटी फाइव में फोर अधिक है तो इसलिए जोड़ देंगे, ट्वेंटी फाइव प्लस फोर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन। ठीक है दोस्तों, इसके आगे अब इससे कम वाला देखते हैं, फिफ्टी से जैसे फोर्टी एट का स्क्वायर। तो फोर्टी एट का स्क्वायर करने के लिए तो हम लोग जैसे पहले एग्जाम्पल में बताए थे कि कम या अधिक देखना है पहले, तो फिफ्टी से कितना कम है तो टू कम है, तो टू का स्क्वायर कर देंगे तो फोर आएगा। और इसको दो डिजिट में लिखना है तो दो डिजिट में लिखने के लिए आगे शून्य लगाएंगे। उसके बाद जैसे फोर्टी एट का बोल रहे हैं दोस्तों, तो टू डिजिट फिफ्टी से दो कम है तो दो का स्क्वायर कर दिए तो फोर, और इसको दो डिजिट में लिखना है तो इसलिए आगे शून्य लगा दिए। और जैसे हम बोले थे ट्वेंटी फाइव, ये हमेशा याद रखना है कि ट्वेंटी फाइव को ही बेस मान के चलना है फिफ्टी से कम या अधिक का स्क्वायर निकालने के लिए। तो ट्वेंटी फाइव यानी कम है तो ट्वेंटी फाइव में क्या करेंगे, टू घटाएंगे, तो ट्वेंटी फाइव माइनस टू तो ट्वेंटी थ्री। चलिए दोस्तों और एगो एक एग्जांपल लेते हैं, फिफ्टी एट का स्क्वायर। तो जैसे हम पहले एग्जाम्पल दो एग्जाम्पल में बताते आ रहे हैं दोस्तों कि अधिक या कम दिख देखना है तो फिफ्टी से कितना अधिक है तो एट अधिक है, तो एट का स्क्वायर कर देंगे तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। अगर यहाँ थ्री रहता तो थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो नाइन सिर्फ वन डिजिट हो जाता है, लेकिन इसको हमेशा दो डिजिट में लिखना है स्क्वायर वाले का अंक का। तो इसको दो डिजिट में लिखने के लिए थ्री रहता है यहाँ, तो आगे शून्य लगाते, जैसे यहाँ पे लगाए।
तो यहाँ एट है इसलिए एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर है, तो ये दो डिजिट में आए तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद दिखना देखना है कि फिफ्टी एट में जैसे हो गया एट अधिक है तो ट्वेंटी फाइव में एट प्लस कर देना। प्लस क्यों करेंगे कि एट डिजिट अधिक है फिफ्टी से, इसलिए twenty five plus eight thirty three हो जाएगा। और एग्जांपल लेते हैं दोस्त, एक काम वाला लेते हैं जिससे आप लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके अच्छी तरह से। फोर्टी थ्री का स्क्वायर, तो देखेंगे दोस्तों फोर्टी थ्री फिफ्टी से कितना कम है, सेवन कम होगा, तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होगा। और जैसे बोले थे पच्चीस यानी ट्वेंटी फाइव को बेस मान के चलना है, तो तो कम है, कम है तो क्या होगा, कम में कम करना है, घटाना होगा, तो ट्वेंटी फाइव में सेवन घटा देंगे तो कितना होगा, एट्टी। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोग square करने के लिए फिफ्टी से कम या अधिक का सीख।